Hello friends, welcome to my kitchen. आज मैं आपके लिए बहुत ही सिंपल पाँच मिनट में बनने वाली रेसिपी लेके आई हूँ। तो देखते हैं हमें इस रेसिपी को कैसे बनाना है। और आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो इस पर एक लाइक और एक शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो आइए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं। एक पैन में दो चमचा घी गरम कर लिया है। अब इसमें एक चम्मच जीरा डाला है, आधी चम्मच राई, एक चौथाई चम्मच हल्दी डाली है, बड़ी इलायची डाली है, प्याज डाल देंगे इसमें एक बारीक कटी हुई और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और प्याज को हमें ट्रांसलूसेंट होने तक भून लेना है। देखिए प्याज ट्रांसलूसेंट हो चुकी है। अब इसमें हम एक चौथाई कप कद्दूकस की हुई पत्ता गोभी डाल देंगे। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे जिससे कि इसमें हल्दी अच्छे से मिक्स हो जाए। अब इसमें नमक डाल देंगे आधी चम्मच। इसे दो मिनट ढक के पकने देंगे। देखिए पत्ता गोभी गल चुकी है। अब हम इसमें चावल डाल देंगे, एक कप चावल। ये पके हुए चावल है। इसमें थोड़ा सा नमक और ऐड किया है। अगर आपने चावल पकाते समय नमक नहीं डाला है तो इसमें और थोड़ा नमक ऐड कीजिएगा। और अब इसमें लाल मिर्च और गरम मसाला डाला है। सभी को हमें अच्छे से मिला लेना है। धनिए से गार्निश करेंगे और गैस को ऑफ़ करेंगे। फ्रेंड्स, हमारे गर्मा गर्म cabbage rice या पत्ता गोभी के चावल बनके तैयार है। और आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस पर लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और कमेंट में लिख के बताइएगा कैसी लगी आपको ये रेसिपी। और मेरे चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, ये बिल्कुल फ्री है।
और आप मेरे चैनल पे जाके ऐसी झटपट बनने वाली रेसिपीज़ देख सकते हैं। बहुत सारे स्नैक्स रेसिपीज़ आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी। बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, जिससे कि आपको आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। Bye bye friends, take care, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।